महामंत्र के स्मरण के लिए अपना मानस तैयार करें। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सव्वसाहुणं एषो पञ्चीणमुयारो। सव्वपावपणाशिनो। मंगलाणं च सव्वेसिं पढ़मं हो मंगलम। जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की, अहिंसा परमो धर्म की परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की
जय जय जय। जय जय जय। बोले परम पूज्य मुनि श्री एक सौ आठ प्रमाणसागर जी महाराज की जय जय जय। बोले परम पूज्य मुनि श्री एक सौ आठ विराट सागर जी महाराज की जय जय जय।
एक व्यक्ति अपने गांव से दूसरे गांव की ओर जा रहा था।
अंधेरा छटा नहीं था, रात पूरी तरह ढली नहीं थी। रास्ते में रास्ते में उसे एक पोटली जैसी वस्तु दिखाई पड़ी। उसने उठाया, टटोल कर देखा तो उसे कुछ कांच की गोलियाँ जैसी नजर आई। उस पोटली को उसने अपने हाथ में ले लिया। आगे चला, रास्ते में नदी पड़ती थी, पानी अधिक था, बिना नाव के उस पार जाना संभव नहीं था। नाविक आया नहीं था। नाविक की प्रतीक्षा में वो नदी के किनारे बैठ गया। समय बिताने के ख्याल से उसने पोटली में से एक गोली निकाला, नदी की धार में फेंका, छपाक की ध्वनि हुई। कुछ पल के लिए वो आनंद मग्न हुआ। फिर थोड़ी देर बाद उसने दूसरी गोली को फेंका, फिर तीसरी गोली को फेंका, फिर चौथी गोली को फेंका। ऐसे करते करते पूरी पोटली उसने खाली कर दी। तब तक दिन निकल चुका था, उजाला फैल चुका था। जैसे ही वो आखिरी गोली को फेंकने के लिए उद्यत हुआ कि तभी उसके मन में ख्याल आया, इन गोलियों ने मेरा बड़ा साथ दिया, इतनी देर तक इनके सहारे मैंने अपना समय बिताया, देखो तो ये गोली है कैसी। जैसे उसने गोली पर नजर गड़ाई, उसकी आँखें फटी रह गई। जिन्हें वह कांच का टुकड़ा मान के रखा था, कांच की गोली समझ रखा था, वो तो कीमती नगीना था। उसके मुख से निकला, हाय, मैंने इतनी कीमती नगीने की पोटली को व्यर्थ पानी में बहा दिया। काश ये उजाला पहले होता, मैंने इसे पहले देख लिया होता। ओम, मैंने पहले देख लिया होता तो आज मैं निहाल हो जाता।
जो दशा उस व्यक्ति के साथ है, वही दशा आज संसार के हर प्राणी की बनी हुई है। तुम्हारी स्थिति भी कुछ ऐसी, हमें ये मनुष्य जीवन मिला है, ये किसी कीमती पोटली से कम नहीं है। जीवन की एक एक सांसें बड़ी मूल्यवान है, बल्कि दुनिया की मूल्यवान वस्तु को भी कोई मूल्य देकर खरीदा जा सकता है, पर सांसों को खरीदा बेचा नहीं जा सकता। ये अमूल्य है, पर हमारी विडंबना ये है कि हमें उसका कोई मूल्य बोध नहीं। काश उसे पता होता कि ये कीमती पोटली है, उसे संभाल लिया होता तो जीवन तर गया होता। चलो आखिरी एक को भी पकड़ लो तो जीवन धन्य होगा। तुम्हें कभी ऐसा लगता है कि मेरा जीवन बड़ा कीमती है? कभी लगता है? हर वस्तु का मूल्यांकन आप करते हैं, हर वस्तु की कीमत आप आंकते हैं। जीवन का बहुत दुर्लभ हमें प्राप्त हुआ है। आज चार बातें आपसे करूँगा। ये जीवन हमें मिला, ये योग है। क्या है? आज बात किसकी है? योग की बात है। आज यह है, योग मिला है, और योग नहीं सुयोग मिला है। सुयोग है कि नहीं? शुभ कर्म जोग सुयोग सुघाट पाया, पार हो दिन जात है, ध्यानत धर्म की नाव बैठो, शिवपुरी कुशलात है। हमने बहुत सुयोग से नरजन्म पाया है। शुभ कर्म योग सुयोग ते हमने ये सुघाट पाया। नदी आपने देखी, बजे बाजू में नर्मदा बहती, नर्मदा का तट तो प्रारंभ से लेकर अंत तक है, बिना तट के नदी नहीं होती। पर घाट हर किनारे पर घाट नहीं होता। घाट किसको बोलते हैं? जहाँ नौका लगती है और जहाँ जाकर हम इस पार से उस पार जा सकते वो घाट है। हम ऐसे घाट में आए हैं जो मनुष्य जीवन की घाट है, और घाट नहीं सुघाट है, मजबूत घाट, और जिसमें बड़े बड़े बेड़े लगते हों वो सुघाट है। नर्तन को पाकर हम निरंजन बन सकते हैं। चारों गतियों से पार उतरने का अवसर हमें अगर मिलता है तो इस मनुष्य जीवन में ही मिलता है। मानव जीवन का योग हमें मिला, योग नहीं सुयोग मिला है। सुयोग जो हर किसी को नहीं मिलता। और देखो, मानव जीवन का सुयोग तो मिला ही, योग के साथ क्या बोल रहा हूं, सुयोग। मनुष्य ही नहीं बने, हमें अच्छा शरीर मिला, अच्छा कुल मिला, अच्छा परिवार मिला, अच्छा स्वास्थ्य मिला, अच्छी बुद्धि मिली, धन संपन्नता मिली। ये सब हर किसी में नहीं पाए जाते। बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो कहने को मनुष्य हैं, पर मनुष्य होकर के भी पशुओं से बदतर जीवन जीने के लिए मजबूर हैं। मानव जीवन का योग मिला, पर वो सुयोग जो उन्हें चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है। रहने को घर नहीं, पहनने को कपड़ा नहीं, खाने को अनाज नहीं, भूख के मारे पेट और पीठ मिलकर एक हो गई। सड़क चलते तुम्हें बहुत से ऐसे लोग मिल जाएँगे जो भिखारियों जैसा जीवन जी रहे हैं। बहुत से ऐसे लोग दिखेंगे जो अपाहिज बन करके जी रहे हैं। बहुत से ऐसे लोग दिखेंगे जिनके हाथ नहीं है, पैर नहीं है, उसके ऊपर गलित कुष्ठ है, तन पर बैठी मक्खी को भगाने में भी समर्थ नहीं है। बहुत से ऐसे भी मिलेंगे जो अनाथ हैं।
बहुत से ऐसे भी मिलेंगे जो रोज आपस में लड़ाई झगड़े करके अपने जीवन को नारकी बना रहे हैं। दिखते हैं चोर उचक्के, भिखारी, दरिद्र, दीन, विकृतांग, विकलांग, अपाहिज, मूक, बधिर, न जाने कितने प्रकार के लोग मिलते हैं। जब कभी ऐसे लोगों को देखो तो सोचो, यदि इसकी जगह मैं होता तो मेरा क्या होता। थोड़ी कल्पना कर सकते हो। आज कितने भाग्यशाली हो तुम कि सारे सुयोग हैं, सब बातें प्लस प्लस है, माइनस कहीं नहीं है। ये सुयोग पुण्य के योग से मिला है। शुभ कर्म योग सुघाट पाया, सब फैसिलिटीज पाली। अब क्या करना है? योग, सुयोग, प्रयोग। क्या करना है? क्या करना है? प्रयोग करना है। योग मिला, योग नहीं, सुयोग मिला। अब क्या करो? प्रयोग करो। योग दुर्लभ, सुयोग महादुर्लभ, और प्रयोग और अधिक दुर्लभ। कितना भी अच्छा योग मिले, अगर उसका अच्छा प्रयोग न करे तो फिर हमसे बड़ा अभागा क्या होगा? सुयोग का मिलना सौभाग्य है और प्रयोग करना महाभाग, और सुयोग के मिलने पर भी उसका सही प्रयोग न करना दुर्भाग्य। तुम्हें सब कुछ अनुकूल मिला है, उसका प्रयोग क्या कर रहे हो? बोलो। किसी को अवसर मिले और वो उसका लाभ ना उठाए तो आप उसको क्या बोलते हैं? हाँ, बेवकूफ बोलते हो? अवसर मिले और व्यक्ति जानबूझकर चूक जाए, उसका लाभ न ले, उसको हम बेवकूफ बोलते हैं। बोलते हैं।
भैया थोड़ा विचारो, तुम्हारे पास कितने अवसर हैं? आज तुम्हारे पास अवसर है या नहीं? बोलो, है? हर पल है। तेरह तारीख का अवसर तो महाअवसर है ही, हर क्षण अवसर है। इसका लाभ क्या उठा रहे हो? इसका प्रयोग क्या कर रहे हो? मुझे मनुष्य जीवन मिला, अच्छा शरीर मिला, अच्छी बुद्धि मिली, अच्छे संस्कार मिले, धन संपन्नता मिली, अच्छा पारिवारिक बैकग्राउंड मिला, पृष्ठभूमि अच्छी है, सब कुछ अच्छा है। तो अच्छा पाने के बाद यदि हम अच्छा ना करें तो प्रयोग क्या? तुम्हें अच्छा शरीर मिला, कभी मन होता है कि इस शरीर से थोड़ा कुछ त्याग तपस्या भी करूं? भोगों में खपाने का जी तो सबको होता है, पर इस शरीर से कुछ त्याग तपस्या का कर्म करूं, ये भाव। मेरा स्वस्थ शरीर है, इस शरीर से मैं किसी की सेवा करूं, ये भाव। शरीर का भोग और शरीर की पुष्टि करने में तो 24 घंटे तुम लगे रहते हो, पर शरीर का प्रयोग करने का सही भाव तुम्हारे अंदर कभी आता है? बहुत विरल लोग। रोज भोजन करूं और क्या करूं इसका विचार तो तुम्हारे मन में आता है। आज मेरा शरीर बहुत फिट है, आज मैं भगवान का भजन करूं, उपवास करूं, ये भाव कभी आता है? कम आता है। योग का प्रयोग करो, तन मिला है तो तन का उपभोग नहीं, उपयोग करो। उपभोग करोगे बर्बाद होगा, उपयोग करोगे उद्धार होगा। इस मनुष्य जीवन को कड़वी तुम्बी की भांति कहा है। कड़वी तुम्बी अगर खा लो तो फूड पॉइजन होगा, लेकिन उसे ही अगर पेट में बांध लो तो बड़े-बड़े नदी नाले को तैर कर पार कर सकते हो, डूबोगे नहीं। संत कहते जीवन का उपयोग करो, उपभोग नहीं। उपयोग करोगे तो तर जाओगे और उपभोग करोगे तो मर जाओगे। हमें उपयोग करना है।
देह का भोग और देह का उपयोग दोनों में बड़ा अंतर है। जीवन के निर्वाह के लिए शरीर एक साधन है, इसका उपयोग करो, उसे संपुष्ट भी करो, लेकिन किसके लिए? अपने जीवन के सार को प्राप्त करने के लिए। इसका लाभ उठाओ, कल तो ये छूट जाएगा, एक दिन वियोग होगा। योग सुयोग प्रयोग वियोग, वियोग होने के पहले प्रयोग करो। आज तुम्हारा स्वास्थ्य अच्छा है, कल स्वास्थ्य अच्छा रहे इसकी गारंटी है? बोलो। अरे क्या करे, अब तो हमसे होता ही नहीं है। बहुत से बुजुर्ग ऐसा बोलते हैं, पैंतीस चालीस पार करने के बाद पच्चीस बीमारियां जुड़ जाती है, फिर लोग रोना रोते हैं, अब क्या करे, किया नहीं जाता। अरे जब करने लायक थे तब किए नहीं, अगर उस समय कर लिए होते तो ये दुर्दशा क्यों आती? ये वियोग होगा, छूटेगा, सत्य भी छूटेगा, शरीर भी छूटेगा। तो जब तक तुम्हारे पास शरीर है, सत्य है, इस सुयोग का प्रयोग करो। तुम्हारे पास बुद्धि है, ये एक शुभ योग है, इसका प्रयोग करो। किसके लिए? दूसरों को लड़ाने के लिए, उल जुलूल बातें बोलने के लिए, उल्टा सीधा वातावरण बनाने के लिए नहीं। अपनी बुद्धि का प्रयोग स्वपर के कल्याण के लिए करो, रचनात्मक दिशा दो, नकारात्मकता से बचो और बचाओ। ये हमारी बुद्धि का प्रयोग है। तुम्हारे पास धन का योग है, हर किसी के पास धन का योग नहीं होता। तुम्हें धन का योग मिला है, इसका प्रयोग जोड़ जोड़ के रखो, ये प्रयोग है। मौज मस्ती में खपाओ, ये प्रयोग है। बोलो क्या प्रयोग होना चाहिए धन का? धन का क्या प्रयोग होना चाहिए? अगर तुम्हें धन मिला है तो आवश्यकता अनुरूप उपभोग करो, बचे का उपयोग करो।
स्वपर के कल्याण में लगाओ। वो धन का सही प्रयोग है, बाकी का धन व्यर्थ, बाकी का धन व्यर्थ। मेरे संपर्क में एक युवक, उसने आकर के अपनी व्यथा की। पाँच पीढ़ी से नगर सेठ रहे, पाँच पीढ़ी से नगर सेठ, लेकिन संयोग सब कंजूस। पैसा तो था लेकिन कंजूस। वो जो युवक मेरे पास आया, बोला महाराज थोड़ा स्वाध्याय से जुड़ा, हमारे संपर्क में आया। बोला महाराज मैं अपनी पाँच पीढ़ियों का इतिहास देख रहा हूँ, हर पीढ़ी में हमारी ग्रोथ बढ़ी है, हर पीढ़ी में ग्रोथ बढ़ी है, लेकिन सब छोड़ करके गए, लेकर के कोई नहीं गए। और महाराज क्या बताऊँ, मुझे आपको कहने में कोई संकोच नहीं हो रहा है, हमारे पिताजी इतने कंजूस कि बाजार से थोड़ी सब्जी भी ज्यादा आ जाए तो उनको तकलीफ होती। सादा भोजन एकदम खा भी नहीं पाए और देने की बात तो दूर। महाराज मैं सोचता हूं कि इन लोगों ने क्या किया, केवल पैसा जोड़ा और छोड़ के चले गए। मैं नहीं चाहता कि इनकी तरह मैं भी ऐसे ही छोड़ के जाऊं, पर अभी उसका जोर नहीं चल रहा, अभी उसके बापूजी यहाँ हैं। बेटे का चित्त बोल रहा है कि पाँच पीढ़ी से पैसा इकट्ठा ही हो रहा है, निकल नहीं रहा है, तो क्या होगा? कुआँ से पानी नहीं निकलता है तो क्या होता है? हाँ, सड़ता है, सड़ रहे। भाई अगर कमाते हो तो लगाओ, धन जोड़ने के लिए नहीं है, धन नियोजन के लिए है। धन जोड़ोगे तो जुड़ा रह जाएगा, धरा रह जाएगा, और धन को नियोजित करोगे तो स्व पर का कल्याण होगा। उसका सही नियोजन करो, यही धन का प्रयोग है। गुरुदेव ने एक बार बहुत अच्छी बात की, धन उसका नहीं जिसके पास वो है, धन उसका नहीं जिसके पास वो है, अपितु उसका है जो उसका सही प्रयोग जानता है। तुम्हारे पास कितने ही धन हो, किस अर्थ का, अगर तुमने उसका प्रयोग नहीं किया तो।
दोनों हाथ उलीचिए, यही सयानो काम। ये उक्ति निरर्थक नहीं है। इस अर्थ को हम समझे। और बंधुओं, अब तो थोड़ा समय भी बदल गया। पहले लोग इस वजह से भी धन ज़्यादा जोड़ते थे, कुछ समझ में भी आता है, अनेक संतान होती थी, चलो भाई हमारे बाद हमारे बच्चे परेशान ना हो, इसलिए लोग धन जोड़ के रखते होंगे। अब तो एक ही है, ज़्यादा से ज़्यादा दो, अब दो भी धीरे धीरे खत्म, एक ही बच रहे। किसके लिए छोड़ रहे हो? और उसको भी तुम पढ़ा लिखा कर इतना लायक तो बना ही देते हो कि अपना पेट भर ले। किसके लिए है ना विचारिणी, किसके लिए? मैं ये नहीं कहता कि सब छोड़ो, संतान को देने की तुम्हारी भावना है दो, पर उसके बाद जो सरप्लस है उसका तो उपयोग करो। तुम लेके तो जा नहीं सकते, छोड़ के जाओगे। तो मैं कहता हूँ छोड़ के भी मत जाओ, लेके भी मत जाओ, दे करके जाओ, यही उसका प्रयोग है। छोड़ के तो जाना ही है, तो जब छोड़ के जाना है तो दे के जाओ। पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय। बंधुओं, पिछले कुछ वर्षों पूर्व एक बात प्रकाश में आई कि बिल गेट्स ने एक बड़ा इतिहास रचा। क्या किया? अपनी संपत्ति का 90% दान में लगा दिया। दुनिया का सबसे बड़ा धनी व्यक्ति अपनी पूरी संपत्ति का 90%, सोचो कितना बड़ा दान। और क्या कहा? मैं परमार्थ के कार्य में दूँगा, संतान को नहीं दूँगा। क्यों? क्योंकि न तो इससे संतान का भला होगा न समाज का भला होगा। क्या कंसेप्ट है।
ध्यान रखना, तुम यदि संतान को ज़्यादा पैसा दोगे तो या तो उसे अकर्मण्य बना दोगे या उसे व्यसन और बुराइयों में लिप्त कर दोगे। उसको संघर्ष करने की कला सिखाना चाहिए, तब वो हमारे जीवन के लिए लाभकारी होगा। तो धन का सही प्रयोग करिए, शरीर का, संसाधन का, संपत्ति का, बुद्धि का, जो भी मिला है उसका प्रयोग करो। आज तुम्हारे पास अवसर है, कल सिर पकड़ करके रोगे और कुछ नहीं बचेगा। अपनी भूमिका अनुरूप देखो कि मैं क्या कर सकता हूं। जीवन को जितना बेहतर बना सको बनाओ, नहीं तो वियोग होना ही है। सब छूट जाएगा, भी साथ नहीं रहेगा और कोई भी साथ नहीं देगा। सब मुंह ताकते खड़े रह जाएंगे। तो उस वियोग के पहले प्रयोग की कला विकसित कीजिए। पर कई लोगों का हाल बड़ा बेहाल होता है। एक जगह एक संत का आगमन हुआ और एक युवक एक टांग पर खड़े होकर उनकी सेवा करता रहा। उसकी सेवा से संत प्रसन्न हो उठे। उनके पास एक बेशकीमती पारस मणि थी। प्रसन्न होकर के उसे पारसमणि दे दिया। अरे ले बेटा, तूने मेरी बड़ी सेवा की, ये पारसमणि ले जा, हफ्ते भर तू रख, इससे जितना चाहेगा उतना लोहा सोना बन जाएगा। एक सप्ताह में तू सोना बना लेना और ये मणि मुझे मेरी वापस लौटा देना। बड़ा खुश हुआ। अब वो मणि लेकर के गया, मणि लेकर के गया, घर आया, सोचा कहाँ लोहा, कौन से लोहे को सोना बनाऊं। तो उसके घर में लोहे के नाम पर घर की कुंडी थी, एक तवा था और एक चिमटा था और कुछ भी नहीं था। बोले इनको सोने की बना लूंगा तो फिर बचेगा क्या, क्या करूं, देखूं लोहा, देखूं बाजार से खरीदूं कुछ लोहा। बाजार में गया तो लोहे के दाम उसके बहुत महंगे लगे।
घूमता घूमता एक कबाड़ी के यहाँ गया, कबाड़ी के जहाँ जाऊँगा लोहा खरीद लूँगा। कबाड़ी से पूछा, बोला भैया देख अभी नया ऑप्शन होने वाला है, मेरे पास माल हफ्ता भर में आने वाला है, चार तीन चार दिन में आ जाएगा। तू अगर एडवांस दे दे तो सारा माल तेरे यहाँ डंप कर दूँगा। उसने अपना घर गिरवी रख दिया, पैसा ले जा करके कबाड़ी को दे दिया और सपना देखने लगा कि मेरे घर लोहे का ढेर होगा और एक बार टच करूँगा सब सोना हो जाएगा, मुझसे बड़ा सोने का अधिपति कोई नहीं होगा। उसने तीन रोज बाद की बात की थी, तीन दिन बीत गए। उसके दुकान में पहुँचा, भैया माल। बोला भैया माल तो अभी आए नहीं रास्ते में। और दो दिन निकल गए, फिर गया, बोला माल, बोला माल अभी आया नहीं। सात दिन बीत गए, माल नहीं आया और गुरु उसके दरवाजे पर आ गए। गुरु दरवाजे पर आ गए, बोले बेटे मेरी कहाँ है मेरी पारसमणि? गुरुदेव आप आ गए। पारसमणि तो सुरक्षित है। बोले ला, उठा के दिया। पर गुरुदेव मैंने तो इसका भी कोई प्रयोग ही नहीं किया, मैंने तो इसका प्रयोग ही नहीं किया। बोले अब आगे जो अब तक नहीं कर पाया वो आगे क्या कर पाएगा, क्यों नहीं किया? बोले मैंने सोचा लोहा महँगा है थोड़ा सस्ता हो जाए। अरे मूर्ख, लोहा कितना ही महँगा हो सोने से तो सस्ता ही होगा, अपनी बुद्धि का प्रयोग तो किया होता तो ये दशा क्यों होती। वो अपना सा मुँह लेकर रह गया। तरस आ रही होगी आपको उसकी बुद्धि पर, आ रही है ना? पर तुम लोग भी तो कहीं लोहा सस्ता होने के मूड में तो नहीं देखे, थोड़ा भाव लोहे का कम हो जाए, मुझे और अच्छा अवसर मिले और अच्छी अनुकूलता आए, फिर कोई चांस आए, तब देखेंगे, तब देखेंगे, तब देखेंगे। क्या देखोगे? काल आ जाएगा दरवाजे पर, सब देखते रह जाओगे। काल दरवाजे पर आएगा, कहेगा चलो अब देखते रह जाओगे, कुछ भी नहीं बचेगा तुम्हारे पास। तो अपने आप को जगाइए, प्रयोग करना सीखिए, नहीं तो वियोग तो होगा ही होगा। इसलिए योग सुयोग प्रयोग वियोग, सुयोग का प्रयोग करिए, बड़े भाग्यशाली हैं, अन्यथा एक दिन सब छूटना है। एक बार किसी के दरवाजे पर, एक सेठ के दरवाजे पर एक भिखारी आया। सेठ ने पूछा, भाई तुम भिखारी क्यों बने? बोले मैं भी पहले सेठ था, मैं भी पहले सेठ था। सेठ तो थे पर भिखारी कैसे बन गए? बोले इसलिए कि मैंने दान नहीं दिया।
मैंने दान नहीं दिया, भिखारी बन गए। मैंने केवल जोड़ा, छोड़ा नहीं, इसलिए भिखारी बन गए। अब तुम अपना देख लो, मैं कभी सेठ था, आज भिखारी बना, दान नहीं दिया तो तुम सेठ हो, दान नहीं दोगे तुम भी भिखारी बन जाओगे। अभी योग है, योग नहीं सुयोग है। अगर इसका प्रयोग नहीं करोगे दुर्योग आएगा, वियोग होगा। ऐसा दुर्योग जो टले न टाले जाए, टाले न टले, वो दुर्योग कईयों के जीवन में ऐसा आता है। तो जीवन में कोई दुर्योग ना आए उससे पहले सुयोग का प्रयोग करो। सत प्रयोग करोगे तो कभी दुर्योग का सामना नहीं करना पड़ेगा, और कोई दुर्योग आएगा भी तो प्रयोग से सुयोग में बदल जाएगा। मैना सुंदरी के सामने दुर्योग आया, श्रीपाल कोढ़ी के रूप में पति मिला, पर मैना सुंदरी ने अपने भक्ति के प्रयोग से दुर्योग को सुयोग में बदल दी और श्रीपाल कामदेव बन गया। और श्रीपाल कोढ़ी क्यों बना? क्योंकि पहले अपने सुयोग का दुरुपयोग किया था। बहुत अच्छा योग आप सबके सामने है।